हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, कंप्यूटर में किसी भी सॉफ्टवेयर को सीखने के बाद अगर उसमें फास्ट काम करना हो तो उसके shortcut की याद करनी पड़ती है। जब तक आप उसकी shortcut की याद नहीं करेंगे आप उस सॉफ्टवेयर में फास्ट काम नहीं कर सकते। तो दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ नोटपैड के अंदर जितने भी ऑप्शन दिए हुए हैं जिसका यूज करके हम कंप्यूटर में काम करते हैं उन सभी की shortcut की के बारे में और उन सभी shortcut की का यूज करके हम कंप्यूटर में काम कैसे करते हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर नोटपैड की जितनी भी shortcut की के बारे में आपको बताऊंगा, अगर आप उसे याद कर लेते हैं तो कंप्यूटर में नोटपैड के अंदर बिना माउस का यूज किए आप ए टू जेड यानी कि सारे काम कर सकते हैं। यहाँ पे पेज सेटअप प्रिंटिंग से लेकर के जितने भी ऑप्शन दिए हुए हैं सभी ऑप्शन का यूज आप keyboard से कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप कंप्यूटर सीख रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ साथ बेल आइकन बटन पर क्लिक कर दें ताकि मैं आपके लिए कंप्यूटर से रिलेटेड कोई भी वीडियो अपलोड करूं आपको उसकी जानकारी सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट के शुरू करते हैं आज का टॉपिक। दोस्तों, नोटपैड की shortcut की स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं, जिस किसी सॉफ्टवेयर की आप shortcut की सीखेंगे उस सॉफ्टवेयर पर आपको काम करना आना चाहिए, तभी आप shortcut की का यूज करके आसानी से कंप्यूटर में काम कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब मैं यहाँ पे स्टार्ट करता हूँ। यहाँ पे मैंने हेडिंग में लिखा हुआ है नोटपैड कंप्लीट shortcut की। यहाँ पे देखिए दोस्तों, जब भी हम नोटपैड ओपन करते हैं तो सबसे पहले हमें सीखना पड़ता है फाइल मेनू। तो फाइल मेनू में जाने के लिए उसकी shortcut की होती है अल्ट प्लस एफ। यहाँ पे इसके बारे में दिया हुआ है गो टू फाइल मेनू। इसके बाद यहाँ पर दिया हुआ न्यू का बटन, जिसकी shortcut की होती है कंट्रोल प्लस एन। इसका जो काम होता है क्रिएट ए न्यू पेज। एक नया पेज लेने के लिए हमें कंट्रोल प्लस एन प्रेस करना पड़ता है। और दोस्तों, नया पेज हम कब लेते हैं? जब हम पहली बार नोटपैड ओपन करते हैं तो उसमें पहले से एक नया पेज होता है। उस पेज पे काम करने के बाद जब पेज को हम सेव कर देते हैं, सेव करने के बाद हमें एक नया पेज लेना हो तो उसके लिए प्रेस करना पड़ता है कंट्रोल प्लस एन। आपको यहाँ पर न्यू वाले बटन पे क्लिक नहीं करना है, सीधा आपको प्रेस कर देना है कंट्रोल प्लस एन। यहाँ पे दिया हुआ है न्यू विंडो, इसकी shortcut की होती है control plus shift plus N और इसका जो काम होता है क्रिएट न्यू notepad window. देखिए दोस्तों, जब आप नोटपैड ओपन करके नोटपैड में काम करते हैं और आप चाहते हैं कि आपको एक और नोटपैड ओपन करना है, तो एक नोटपैड आपने पहले से ओपन किया हुआ है, उसके अलावा आपको एक और नोटपैड ओपन करना है तो उसके लिए आपको न्यू विंडो का यूज करना पड़ता है, जिसकी shortcut की होती है control plus shift plus N. आप मल्टीपल नोटपैड ओपन करके आसानी से काम कर सकते हैं इस वाले shortcut की का यूज करके। इसके बाद यहाँ पर दिया हुआ है ओपन का बटन, इसकी shortcut की होती है कंट्रोल प्लस ओ।
इसका जो काम होता है ओपन अन एग्जिस्टिंग फाइल। आपने किसी भी नोटपैड की एक फाइल में काम किया हुआ है, उसे आपने कंप्यूटर में सेव कर दिया, उसे दोबारा से ओपन करने के लिए आपको ओपन वाले ऑप्शन का यूज करना पड़ता है, जिसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस ओ। यहाँ पे दिया हुआ है सेव का बटन, इसका शॉर्टकट की होता है कंट्रोल प्लस एस। इसका जो काम होता है सेव ए न्यू फाइल। जब भी आप नोटपैड के अंदर एक नए पेज पे काम करते हैं, उस पेज पे काम करने के बाद आपको सेव करना हो तो उसके लिए आपको इस वाले शॉर्टकट की का यूज करना पड़ता है। यहाँ पे दिया हुआ है सेव एज, जिसकी शॉर्टकट की होती है control plus shift plus S. इसका जो काम होता है रीनेम एग्जिस्टिंग फाइल नेम। देखिए दोस्तों, मान लीजिए आपने नोटपैड के अंदर एक नए पेज पे काम करके उस पेज को आपने सेव कर दिया और दोबारा से आपने उस पेज को ओपन कर लिया नोटपैड के अंदर। उस पेज के अंदर एडिट करने के बाद या कुछ भी चेंज करने के बाद उसे दूसरे नाम से सेव करना हो, उसके लिए आपको control plus shift plus S press करना पड़ता है किसी दूसरे नाम से सेव करने के लिए। यहाँ पे दिया हुआ है पेज सेटअप, इसकी शॉर्टकट की होती है alt plus F plus U और इसका जो काम होता है ओपन पेज सेटअप। देखिए दोस्तों, इस वाले शॉर्टकट की का यूज करके आप पेज सेटअप आसानी से ओपन कर सकते हैं नोटपैड के अंदर। पेज सेटअप के अंदर प्रिंट करने के लिए आपको paper size, margin, header footer, page margin, page को आपको कैसे प्रिंट करना है पोर्ट्रेट में या फिर लैंडस्केप में, ये सारी चीज़ें आप पेज सेटअप में करते हैं, जिसकी शॉर्टकट की होती है alt plus F plus U. इसके बाद नोटपैड के अंदर एक प्रिंट का ऑप्शन है जिसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस पी। इसका जो काम होता है प्रिंट योर डॉक्यूमेंट। यहाँ पे मैं यो टाइप कर देता हूँ और यहाँ से पेज हटा देता हूँ। नोटपैड के अंदर जिस पेज पे हम काम करते हैं, काम करने के बाद उस पेज को हमें प्रिंट करना हो तो उसके लिए यूज करना पड़ता है कंट्रोल प्लस पी। यहाँ पे दिया हुआ है एग्जिट का ऑप्शन से, जिसकी शॉर्टकट की होती है अल्ट प्लस एफ फोर। इसका जो काम होता है क्लोज notepad window. नोटपैड में एक नए पेज पे काम करने के बाद जब उसे हम सेव कर देते हैं और नोटपैड को क्लोज करने के लिए हम यहाँ पे यूज करते हैं एग्जिट का ऑप्शन, जिसकी शॉर्टकट की है अल्ट प्लस एफ फोर। तो यहाँ पे जितने भी ऑप्शन दिए हुए हैं ये सभी आते हैं फाइल मेन्यू के अंदर। इसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है एडिट मेन्यू, जिसकी शॉर्टकट की होती है अल्ट प्लस ई और इसका जो काम होता है go to edit menu. Edit menu में जाने के लिए आप अल्ट प्लस ई प्रेस कर सकते हैं। एडिट मेन्यू में जाने के बाद इसमें पहला ऑप्शन दिया हुआ है अंडू का, जिसकी शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस जेड। इसका जो काम होता है गो टू बैकवर्ड। नोटपैड में जब भी हम काम करते हैं, काम करते समय अगर कोई मिस्टेक हो जाए तो सिर्फ वन स्टेप बैक जाने के लिए हम यूज करते हैं कंट्रोल प्लस जेड। यहाँ पर दिया हुआ है कट, जिसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस एक्स। इसका जो काम होता है कट सिलेक्टेड टेक्स्ट। मान लीजिए दोस्तों नोटपैड में आपने चार नाम टाइप किया हुआ है, किसी भी एक नाम को आपको कट करना है तो उसे सेलेक्ट करके आप कट कर सकते हैं इस वाले शॉर्टकट की का यूज करके। कट करने के बाद आपको उस नाम को किसी दूसरी जगह ले जाना हो तो उसके लिए यूज करना पड़ता है पेस्ट वाला ऑप्शन, जिसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस वी. यहाँ पे इसके बारे में दिया हुआ है पेस्ट टेक्स्ट अनदर लोकेशन। जिस टेक्स्ट को आपने कट किया है उसी दूसरी जगह लाने के लिए आपको वहाँ पे जा करके पेस्ट करना पड़ता है, जिसके लिए आपको प्रेस करना पड़ता है कंट्रोल प्लस वी. इसके बाद एक ऑप्शन होता है कॉपी का, जिसकी शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस सी। इसका जो काम होता है कॉपी सिलेक्टेड टेक्स्ट है, किसी भी टेक्स्ट को कॉपी करने के लिए। और जब भी हम कॉपी करते हैं दोस्तों, उस टेक्स्ट को दूसरी जगह दिखाने के लिए आपको पेस्ट भी करना पड़ता है। तो यहाँ पर इसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस वी, जैसा कि मैंने आपको यहाँ पर बताया है। और इसका भी सेम काम है, पेस्ट टेक्स्ट अनदर लोकेशन। इसके बाद एक ऑप्शन है डिलीट का, जिसकी शॉर्टकट की होती है डेल की। keyboard में आप देखना दोस्तों, जहाँ पे home, insert, page up, page down key दिया हुआ है, वहीं पे एक बटन दिया हुआ है डेल का, जिसका काम क्या होता है डिलीट सिलेक्टेड टेक्स्ट। किसी भी टेक्स्ट को सिलेक्ट करके उसे डिलीट करना हो तो उसके लिए यूज करना पड़ता है डेल की। इसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है फाइंड, इसका शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस एफ। इसका जो काम होता है find any text in your document. Notepad में आप जिस पेज पे काम करते हैं, मान लीजिए दोस्तों आपने नोटपैड के अंदर पूरे पेज में काम किया हुआ है और उस पेज में आपको किसी भी एक नाम को फाइंड करना हो डायरेक्ट, तो उसके लिए आपको इस वाले ऑप्शन का यूज करना पड़ता है, जिसका शॉर्टकट यहाँ पे दिया हुआ है। तो उसके लिए आपको कंट्रोल प्लस एफ प्रेस करना है फाइंड वाले ऑप्शन को ओपन करने के लिए। यहाँ पे दिया हुआ है फाइंड नेक्स्ट, जिसकी शॉर्टकट की होती है एफ थ्री। इसका जो काम होता है फाइंड सेम नेम, यानी कि दोस्तों जो भी आपने यहाँ पे फाइंड किया हुआ है, फाइंड करने के बाद आपने फाइंड वाले ऑप्शन को क्लोज कर दिया और दोबारा से आपको उसी नेम को फाइंड करना है, तो आपको बार बार फाइंड करने की जरूरत नहीं है। आप उसी नाम को पेज में कई जगह फाइंड करने के लिए एफ थ्री प्रेस कर सकते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है रिप्लेस, जिसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस एच। इसका जो काम होता है रिप्लेस सिलेक्टेड टेक्स्ट। नोटपैड के अंदर आपने कोई भी काम किया हुआ है और किसी भी एक टेक्स्ट को रिप्लेस करके उसकी जगह दूसरा टेक्स्ट दिखाना हो तो उसके लिए आपको इस वाले शॉर्टकट की का यूज करना पड़ता है। इसके बाद दिया हुआ है गो टू, जिसका शॉर्टकट की होता है कंट्रोल प्लस जी। इसका जो काम होता है direct jump one line to another line. Notepad के अंदर आपने चार पाँच दस बीस लाइन टाइप किया हुआ है और आप चाहते हैं एक लाइन से दूसरी लाइन पर डायरेक्ट जंप करने के लिए, तो उसके लिए आपको गो टू ऑप्शन का यूज करना है, जिसके शॉर्टकट की यहाँ पे दिया हुआ है कंट्रोल प्लस जी। इसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है सिलेक्ट ऑल, इसका शॉर्टकट की है कंट्रोल प्लस ए और इसका जो काम होता है सिलेक्ट ऑल पेज। नोटपैड के अंदर जो भी आपने काम किया हुआ है पूरे पेज को एक बार में सेलेक्ट करने के लिए आपको प्रेस करना होता है कंट्रोल प्लस ए।
इसके बाद यहाँ पर दिया हुआ डेट एंड टाइम है। देखिए दोस्तों, नोटपैड में आपने जो भी काम किया हुआ है, आपको काम करने के बाद या काम करते समय कहीं भी आपको डेट एंड टाइम दिखाना हो तो आप keyboard से प्रेस कर सकते हैं एफ फाइव पे। और यहाँ पे इसके बारे में दिया हुआ है इंसर्ट डेट एंड टाइम। तो यहाँ पे जितने भी ऑप्शन दिए हुए हैं ये सभी आते हैं हमारे एडिट मेन्यू के अंदर। इसके बाद अगला मेन्यू है हमारा फॉर्मेट मेन्यू। फॉर्मेट मेन्यू में जाने के लिए इसकी शॉर्टकट की होती है अल्ट प्लस ओ। यहाँ पे दिया हुआ इसके बारे में गो टू फॉर्मेट मेन्यू। इसके अंदर आपको एक ऑप्शन मिलेगा वर्ड रैप। इसका जो काम होता है क्रिएट मल्टीपल लाइन। अगर आप वर्ड रैप का यूज नहीं करते हैं तो जब भी आप नोटपैड में काम करेंगे तो सिर्फ एक सिंगल लाइन में ही काम होगा। तो मल्टीपल लाइन में वर्क करने के लिए आपको यहाँ पर वर्ड रैप यूज करना पड़ता है, जिसकी शॉर्टकट की होती है अल्ट ओ डब्लू। इसके बाद यहाँ पर दिया है फॉन्ट। देखिए दोस्तों, कोई भी टेक्स्ट टाइप करने के बाद अगर आपको साइज बड़ा करना हो, छोटा करना हो, टेक्स्ट का लैंग्वेज चेंज करना हो या फिर स्टाइल चेंज करना हो तो उसके लिए आपको keyboard से प्रेस करना पड़ता है अल्ट ओ एफ। और यहाँ पे इसके बारे में दिया हुआ है फॉर्मेट लाइन और पैराग्राफ। इसके बाद दिया हुआ है व्यू मेनू। इसका शॉर्टकट की होता है अल्ट प्लस वी और इसका जो काम होता है go to view menu. View menu जाने के लिए आपको keyboard से प्रेस करना पड़ता है अल्ट प्लस वी. जब आप इसमें जाएंगे दोस्तों, इसके अंदर पहला ऑप्शन दिया हुआ है जूम इन और इसका जो काम होता है नोटपैड के अंदर जिस पेज पे काम किया हुआ है पेज को आपको जूम करके देखना है, यानी कि बड़ा करके देखना है। तो बड़ा करने के लिए आपको keyboard से प्रेस करना पड़ता है कंट्रोल के साथ प्लस का बटन। और दोस्तों, अगर आपके computer में विंडोज सेवन है तो ये वाले शॉर्टकट की आपके computer में काम नहीं करेगी। और यहाँ पे इसके बारे में दिया हुआ है जूम इन योर डॉक्यूमेंट, अपने डॉक्यूमेंट को जूम करना। इसी तरीके से अगर आपको जूम आउट करना हो, यानी कि पेज को छोटा करना हो, तो एक ऑप्शन होता है जूम आउट, जिसका शॉर्टकट की होता है कंट्रोल के साथ माइनस का बटन। और यहाँ पे इसके बारे में दिया हुआ है जूम आउट योर डॉक्यूमेंट, यानी कि जूम करने के बाद पेज को दोबारा से छोटा करना। इसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है स्टेटस बार, जिसका शॉर्टकट की होता है alt plus V plus S. और इसका जो काम होता है दोस्तों, चेक योर वर्किंग स्टेटस है। आपने नोटपैड के अंदर मल्टीपल लाइन पे काम किया हुआ है, आप किस लाइन पे काम कर रहे हैं, कौन से कैरेक्टर पे काम कर रहे हैं आप, कौन से अक्षर पर, तो उसके लिए आपको यूज करना पड़ता है स्टेटस बार, जिसकी शॉर्टकट की होती है alt plus V plus S. तो यहाँ पर ये जितने भी ऑप्शन दिए हुए हैं ये आते हैं व्यू मेन्यू के अंदर। इसके बाद दिया हुआ है हेल्प मेन्यू। हेल्प मेन्यू में जाने के लिए आपको keyboard से प्रेस करना पड़ता है अल्ट प्लस एच और यहाँ पे इसके बारे में दिया हुआ है गो टू हेल्प मेन्यू। इसके अंदर आपको पहला ऑप्शन मिलेगा व्यू हेल्प। नोटपैड के अंदर जितने भी ऑप्शन दिए हुए हैं सभी ऑप्शन के बारे में कोई भी हेल्प लेने के लिए आप यूज कर सकते हैं व्यू हेल्प। यहाँ पे दिया इसके बारे में ओपन नोटपैड हेल्प पेज और यहाँ पे इसका शॉर्टकट की है alt plus H plus H.
या फिर आप एफ वन की प्रेस कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे दिया हुआ है अबाउट नोटपैड। हमारे कंप्यूटर में नोटपैड कौन सा है, उसका वर्जन कौन सा है, उसके बारे में जानने के लिए आपको यूज करना पड़ता है अबाउट नोटपैड। यहाँ पे इसके बारे में दिया हुआ है फाइंड अबाउट नोटपैड और इसका शॉर्टकट की होता है अल्ट प्लस एच प्लस ए। जैसे ही आप प्रेस करेंगे अबाउट नोटपैड का पेज ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों जब भी आप नोटपैड ओपन करते हैं तो ओपन करने के बाद आपको मिलते हैं फाइव मेनू, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने आपको इन सभी के बारे में बता दिया दोस्तों। अब मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर इन सभी के शॉर्टकट की के बारे में। जैसे मान लीजिए दोस्तों आपने नोटपैड के अंदर पेज सेटअप ओपन कर लिया, तो यहाँ पे ये जितने भी ऑप्शन दिए हुए हैं इन सभी की शॉर्टकट की क्या है। इसी तरीके से यहाँ पे दिया हुआ है प्रिंट का ऑप्शन है, इसमें जाने के बाद यहाँ पे जितने भी ऑप्शन दिए हुए हैं इन सभी की शॉर्टकट की क्या है। इसी तरीके से दोस्तों यहाँ पे एडिट के अंदर जैसे यहाँ पे रिप्लेस का बटन है, तो रिप्लेस वाले ऑप्शन को ओपन करके यहाँ पर किसी भी ऑप्शन में जाने के लिए इन सभी की शॉर्टकट की क्या है तो मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। यहाँ पे देखिए नीचे यहाँ पे दिया हुआ है अदर इंपॉर्टेंट शॉर्टकट की। यहाँ पे जो पहला फोटो है पेज सेटअप का, यहाँ पर जितने भी ऑप्शन दिए हुए हैं इन सभी की शॉर्टकट की यहाँ पे दिया हुआ है। जैसे अल्ट प्लस एक्स, अगर आपको यहाँ पे paper size, paper size select करना हो तो उसके लिए आपको यूज करना पड़ता है अल्ट एस। सोर्स वाले ऑप्शन में जाने के लिए आपको यूज करना पड़ता है अल्ट प्लस एस। यहाँ पे दिया हुआ है पोर्ट्रेट और लैंडस्केप, तो पेज सेटअप को ओपन करके आपको डायरेक्ट अगर आपको पोर्ट्रेट या लैंडस्केप आपको सेलेक्ट करना हो शॉर्टकट की से, तो उसके लिए यहाँ पे दिया हुआ है। पोर्ट्रेट के लिए होता है अल्ट प्लस ओ और लैंडस्केप के लिए होता है अल्ट प्लस ए। इसी तरीके से दोस्तों यहाँ पे दिया हुआ है मार्जिन, जिसके अंदर यहाँ पे चार ऑप्शन होते हैं, लेफ्ट राइट टॉप बॉटम। तो पेज सेटअप को ओपन करके आपको डायरेक्ट किसी भी मार्जिन को सेट करना हो keyboard से, तो उसके लिए यहाँ पे शॉर्टकट की दिया हुआ है। ये देखिए लेफ्ट मार्जिन के लिए आपको अल्ट प्लस एल प्रेस करना है, इसलिए टॉप मार्जिन के लिए अल्ट प्लस टी। तो यहाँ पे सारे ऑप्शन दिए दोस्तों। तो इन सभी शॉर्टकट का यूज करके आप यहाँ पे पेज सेटअप के अंदर किसी भी ऑप्शन पे जा सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है प्रिंट का ऑप्शन, तो प्रिंट वाले ऑप्शन में जाने के बाद आपको यहाँ पर किसी भी ऑप्शन में जाना हो तो यहाँ पे इन सब की शॉर्टकट की दी है दोस्तों। आप इन सभी को याद करके आसानी से किसी भी ऑप्शन पर डायरेक्ट जंप कर सकते हैं प्रिंट वाले पेज में। ये हमारा प्रिंट का पेज है, ये देखिए। इसके बाद यहाँ पे नीचे दिया हुआ है फाइंड का ऑप्शन है। जब आप फाइंड वाले ऑप्शन का यूज करते हैं दोस्तों, तो फाइंड को ओपन करने के बाद यहाँ पे जितने भी ऑप्शन दिए हुए हैं किसी भी ऑप्शन पर डायरेक्ट जंप करना हो तो फाइंड की शॉर्टकट की यहाँ पे दिया हुआ है। ये देखिए, मान लीजिए आपको यहाँ पे दिया हुआ है डायरेक्शन अप डाउन, आपको फाइंड वाले ऑप्शन में जाने के बाद शॉर्टकट की का यूज करके इस वाले ऑप्शन का यूज करना है, तो यहाँ पे दिया है दोस्तों। अप में जाने के लिए अल्ट यू और डाउन में जाने के लिए अल्ट डी।
इसी तरीके से नीचे यहाँ पे दिया हुआ है रिप्लेस का। तो जब आप रिप्लेस वाले ऑप्शन का यूज करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे देखिए ये जितने भी यहाँ बटन दिए हुए हैं, ये जो बॉक्स दिए हुए हैं या ये जो ऑप्शन दिए हुए हैं, किसी भी ऑप्शन पे आपको जाना है shortcut key का यूज करके। तो यहाँ पर रिप्लेस की सभी shortcut key यहाँ पे दी हुई है। इन सभी को याद करने के बाद आप आसानी से बिना माउस का यूज किए आप नोटपैड में आसानी से काम कर सकते हैं। तो आपने देखा दोस्तों नोटपैड की जितनी भी shortcut key होती है इन सभी के बारे में मैंने आपको बता दिया। अगर आप नोटपैड में बिना माउस का यूज किए हुए अगर आप keyboard से डायरेक्ट काम करना चाहते हैं और नोटपैड में आपको कोई भी प्रोजेक्ट मिले उस प्रोजेक्ट को जल्दी बनाना चाहते हैं तो इन सभी shortcut key को याद करने के बाद नोटपैड आप आसानी से कोई भी काम कर सकते हैं जल्दी और आसानी से। तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ साथ बेल आइकन बटन पर क्लिक कर दें ताकि मैं आपके लिए कंप्यूटर से रिलेटेड कोई भी वीडियो अपलोड करूं आपको उसकी जानकारी सबसे पहले मिल सके। थैंक्स।